24 अक्टूबर को दिवाली है और 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण है। यह आंशिक सूर्य ग्रहण होगा जिसमें सूरज के एक बड़े हिस्से को चांद ढक लेगा। सूर्य ग्रहण को भारत में भी देखा जा सकेगा। हालांकि ये सूर्य ग्रहण दिवाली के ठीक बाद लग रहा है, इसीलिए लोगों में इस ग्रहण को लेकर जबरदस्त उत्सुकता है। वैज्ञानिकों से लेकर ज्योतिष और धर्मशास्त्री इसकी व्याख्या करने में लगे हुए हैं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SP news 24 YouTube channel पर। साल का आखिरी सूर्य ग्रहण आज जाने भारत में इसका समय। जी हाँ दोस्तों, सब कुछ बताने वाले डिटेल में वीडियो में कि भारत में यानी कि सूर्य ग्रहण आज के दिन कब पड़ेगा, किस समय से कितने बजे तक रहने वाला है, सब कुछ डिटेल्स इस वीडियो में आपको हम क्लियर करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। साल 2022 का आखिरी सूर्य ग्रहण आज 25 अक्टूबर 2022 को लगने जा रहा है। भारत में भी इस सूर्य ग्रहण को देखा जा सकेगा। सूर्य ग्रहण का सूतक काल 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है। जाने भारत में कब और कैसे हो सकेगा सूर्य ग्रहण, किन राशियों पर होगा सूर्य ग्रहण का असर, सब कुछ बताने वाले हैं। इस दौरान क्या करना होगा, क्या नहीं करना होगा, सब कुछ डिटेल से बताएंगे इस वीडियो में। साल का दूसरा और आखिरी सूर्य ग्रहण यानी आज 25 अक्टूबर को लगने जा रहा है। सूर्य ग्रहण का सूतक काल ग्रहण से 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है। भारत में भी इस सूर्य ग्रहण को देखा जा सकेगा। ज्योतिष में ग्रहण को अशुभ घटनाओं में गिना जाता है। इस वजह से ग्रहण के दौरान शुभ कार्य और पूजा पाठ वर्जित माने जाते हैं। मान्यता है कि सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य पीड़ित हो जाते हैं, जिस कारण से सूर्य की अशुभता में कमी आ जाती है। आइए जानते हैं सूर्य ग्रहण का समय। भारत में सूर्य ग्रहण दिन में दो बजकर उनतीस मिनट से प्रारंभ हो जाएगा और लगभग चार घंटे तीन मिनट तक चलेगा। इस बार सूर्यास्त होने के बाद भी सूर्य ग्रहण होगा। शाम छह बजकर बत्तीस मिनट पर सूर्य ग्रहण की समाप्ति होगी। यह आंशिक सूर्य ग्रहण मुख्य रूप से यूरोप, उत्तर पूर्वी अफ्रीका और पश्चिमी एशिया के कुछ हिस्सों में दिखाई देगा। भारत में ग्रहण नई दिल्ली, बेंगलुरु, कोलकाता, चेन्नई, उज्जैन, वाराणसी, मथुरा में दिखाई देगा। यह भी बताया जा रहा है कि पूर्वी भारत को छोड़कर सारे भारत में इसका ग्रहण देखा जा सकेगा। नासा और time and date dot com दोनों ने सूर्य ग्रहण के दीदार के लिए लाइव स्ट्रीम लिंक जारी किया है, जिसके जरिए दुनिया भर के लोग इस अद्भुत खगोलीय घटना को देख सकेंगे। इसके अलावा आप royal observatory Greenwich YouTube channel पर भी आप सूर्य ग्रहण को लाइव देख सकेंगे। साल के इस आखिरी सूर्य ग्रहण का असर अलग-अलग राशियों पर पड़ेगा। मेष, वृषभ, मिथुन राशि के लोगों पर सूर्य ग्रहण का बुरा असर देखा जा सकेगा। कर्क राशि वाले लोगों को इसके दौरान धन लाभ होगा। कन्या राशि वालों को इस दौरान हानि होगी धन की।
वृष राशि वालों को धन की हानि होने की संभावना है, वही धनी राशि को इस दौरान लाभ होगा। इस दौरान वृद्धा, गर्भवती स्त्रियां और बालकों को छोड़कर सभी लोगों को सोना, खाना पीना से बचना चाहिए। गर्भवती स्त्रियों को तो विशेष तौर पर पूरे ग्रहण के दौरान एक ही स्थान पर बैठना चाहिए। साथ ही बैठकर हनुमान चालीसा आदि का पाठ कर सकते हैं, उससे ग्रहण का असर उन पर प्रभावित नहीं रहेगा। आसमान में होने वाली इस खगोलीय घटना को कभी भी नंगी आंखों से ना देखें, यानी कि आप इसे अपने नग्न आंखों से प्लीज ना देखें। ऐसा देखने से आपके आंख में क्षति पहुंच सकती है। कृपया इसे देखने के लिए टेलीस्कोप का भी प्रयोग कर सकते हैं, बट इससे विशेष रूप से इस्तेमाल करने के लिए आपको चश्मे का इस्तेमाल करना चाहिए। बाकी आप लोग इसे लाइव देख सकते हैं, यूट्यूब चैनल पर आपको इसको लाइव दिखाया जाएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। धन्यवाद।